आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि भारतीय मुद्राओं से जुड़े रोचक तथ्य, जहाँ पर सिक्कों का निर्माण किया जाता है उसे टकसाल कहा जाता है या मिंट कहा जाता है, और प्रत्येक टकसाल केंद्र का एक मुहर चिन्ह होता है या रोचक सीक्रेट कोड होता है। वो उस कोड से हमें समझ आता है कि यह सिक्का किस टकसाल केंद्र में ढलाई किया गया है या निर्माण किया गया है। यदि आपसे एक प्रश्न पूछा जाए कि आपके जेब में रखा सिक्का कहाँ बनाया गया था, तो आपका जवाब हो सकता है कि मुझे जानकारी नहीं है, या ये कह सकते हैं कि मुझे जानकारी है लेकिन स्पष्ट रूप से जानकारी नहीं है। क्या आपको पता है कि आपके जेब में जो रखा हुआ सिक्का है वो मौजूद सिक्के का निर्माण कहाँ हुआ है, किस किस टकसाल केंद्र से इसकी ढलाई की गई है? तो हम यह बताने की कोशिश करेंगे कि भारतीय रिजर्व बैंक, जिसको आरबीआई के नाम से जानते हैं, जिनको पूरे भारत के लिए मुद्रा का चलन करने का उन्हें अधिकृत संस्थान के रूप में मान्यता प्राप्त है। 1938 में पाँच रुपये का नोट प्रारंभ हुआ था। आरबीआई ने पाँच रुपये के नोट मुद्रित किया था, छपाई किया था, लेकिन सिक्के का निर्माण पचास पैसे के निर्माण के साथ में विभिन्न प्रकार के सिक्के बनाए गए थे और यह सिक्के का निर्माण पहली बार कोलकाता में की गई थी, लेकिन टकसाल केंद्र की स्थापना मुंबई में पहली बार की गई थी। ये दो चीज़ें आपके जानकारी में होनी चाहिए। पहली बार सिक्कों का निर्माण कोलकाता में हुआ था और टकसाल केंद्र की स्थापना पहली बार मुंबई में हुआ। मुंबई और कलकत्ता टकसाल केंद्र की स्थापना अठारह सौ उनसठ में किया गया था। 1859 में अंग्रेजी हुकूमत के दौरान ये स्थापित हुआ था। मुंबई टकसाल केंद्र भारत की सबसे पुरानी टकसाल केंद्र तो है, लेकिन जो सिक्के होते हैं उस सिक्के के एक पहलू में सन का विवरण रहता है और सन के नीचे में यदि आप देखेंगे तो उस मुंबई के जो टकसाल केंद्र का जो सीक्रेट कोड है वो डायमंड है। डायमंड का चिन्ह वहाँ पर मुद्रित होगा। उससे आप समझ सकते हैं कि उस सिक्के का निर्माण मुंबई टकसाल केंद्र से हुआ है। यदि सिक्के के सिक्के में Dot का चिन्ह है तो यह सिक्का नोएडा नोएडा के टकसाल केंद्र से बना है। और यदि आपके सिक्के में Star का मिंट चिन्ह है तो आप समझ जाइए कि ये सिक्का hyderabad से बना है। लेकिन किसी किसी सिक्के में कोई mark नहीं रहता, कोई मिंट का चिन्ह नहीं रहता, तो आप समझ जाइए कि वह सिक्का कोलकाता टकसाल केंद्र से निर्माण किया गया है। मतलब मुंबई का मिंट चिन्ह हीरा है, डायमंड है, hyderabad का Star है, नोएडा का Dot चिन्ह है और कोलकाता का कोई निशान चिन्ह नहीं पाया जाता है। ये चार टकसाल केंद्र के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि टकसाल केंद्र कब कब स्थापित हुआ, कहाँ कहाँ स्थापित हुआ। तो मुंबई टकसाल केंद्र और कलकत्ता टकसाल केंद्र उन्नीस सौ उन्नीस, अठारह सौ उनसठ में अंग्रेज़ों के द्वारा किया गया था। अंग्रेज़ों के द्वारा सिक्कों का निर्माण किया जाता था। hyderabad में जो टकसाल केंद्र है 1903 में हैदराबादी निज़ाम की सरकार के द्वारा स्थापित किया गया था। जब देश आज़ाद हुआ और भारत का संविधान लागू हुआ 1950 में भारत सरकार ने hyderabad टकसाल केंद्र को अपने अधिकार में ले लिया था। और आज़ाद भारत की जो टकसाल केंद्र है वो नोएडा टकसाल केंद्र को माना जाता है, जो 1946 में स्थापित किया गया और 1988 में पहली बार स्टेनलेस स्टील के सिक्कों का निर्माण किया गया। आज इतना ही, कल हम अन्य विषय पर रोचक तथ्यों के साथ फिर प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भारत, जय छत्तीसगढ़।